तो कैसे हो बिंदास। आज हम लोग फिर से mi gaming के बारे में बात करने वाले हैं, लेकिन आज इस बंदे की मेरे पास पूरी जन्म कुंडली है। सबसे पहले बात कर लेते हैं भाई ने चैनल कैसे ग्रो किया। तो जब इसने स्टार्टिंग में चैनल स्टार्ट किया था तो इसका चैनल ग्रो नहीं हो रहा था, तो इस बंदे ने अपने चैनल का नाम बदलकर पूजा गेमिंग रख लिया, क्योंकि लड़कियों के चैनल को लोग ज्यादा देखना पसंद करते हैं, तो इसका चैनल थोड़ा थोड़ा ग्रो होने लगा। लेकिन इस बंदे को थोड़ी सी ग्रोथ मंजूर नहीं थी, तो इस बंदे ने दिमाग लगाया और ज्ञान गेमिंग की मेंबरशिप करा ली। अब सवाल ये आता है कि इसको मेंबरशिप से फायदा कैसे हुआ। तो ज्ञान गेमिंग लाइव पे बड़े बड़े गिव अवेज करता रहता है, और अगर तुम लोगों में से किसी ने कभी मेंबरशिप कराई हो तो तुम लोगों को पता होगा जो जो बंदा मेंबरशिप करा के रखता है उसे एक अलग से लॉयल्टी बैज मिलता है, जिसकी वजह से अगर तुम लाइव चैट पर comment करते हो तो तुम्हारा comment बाकियों से अलग लगता है। मतलब जो comment तुम करोगे उस पर कुछ अलग ही इमोजी बना हुआ आएगा। तो इस बंदे ने अपने चैनल का नाम रख लिया पायल गेमिंग, और लाइव चैट पे या फिर सुपर चैट देके लोगों को कहने लगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि ज्ञान गेमिंग भी बहुत सारे गिव अवेज करता है लाइव पे। तो जिन बंदों को गिव अवे पसंद है, जो पार्टिसिपेट करता है गिव अवे में, उन बंदों ने इसको भी सब्सक्राइब कर दिया, और लड़की का नाम होने की वजह से और भी सब्सक्राइबर्स मिल गए इसको। अब ये मत पूछना क्यों। अब वैसे ही भाई का गिव अवे चैनल ग्रो होने लगा, I mean fake give away का चैनल। और फिर जब इस बंदे के पास ज्यादा ऑडियंस आ गई तो इस बंदे ने चैनल का नाम mi gaming रख लिया। और फिर शुरू हुआ इसके स्कैम का असली सफर। इस बंदे ने एक प्रतीक गेमिंग नाम के बंदे को पहले तो अपना दोस्त बनाया, और फिर इस mi gaming नाम के बंदे ने प्रतीक गेमिंग को एक लिंक भेजा, जिस लिंक पे क्लिक करने के बाद इसकी आईडी उड़ गई, मतलब इसका आईडी पासवर्ड सब उसके पास चला गया। प्रतीक गेमिंग की फ्री फायर आईडी और गिल्ड सब चला गया। ये बात सात महीने पहले की है, लेकिन उस टाइम लोगों को इसके बारे में इतना पता नहीं था। और ऐसे ही इसने अपनी लाइव स्ट्रीम्स पर भी लिंक दी और पता नहीं कितनों की आईडी स्कैम की। हर दिन लाइव स्ट्रीम करके लोगों को सुपर चैट देने पर मजबूर किया। इस बंदे ने चैट पे एक मैसेज पिन कर दिया जिसपे लिख दिया अगर तुम सौ रुपए दोगे तो मैं तुम्हें दो हजार डायमंड दूंगा, अगर तुम दो सौ रुपए दोगे तो मैं तुम्हें चार हजार डायमंड दूंगा। और लोगों ने इतने ज्यादा डायमंड के चक्कर में इसको सुपर चैट दे दिया। और फिर इस बंदे ने सुपर चैट वालों को घंटा कुछ नहीं दिया। अगर तुम्हें पता करना है इसने सुपर चैट वालों के साथ क्या स्कैम किया तो फिर मेरे चैनल का पिछला वीडियो देखो। उस वीडियो को देखकर तुम्हें अच्छे से समझ आ जाएगा इस बंदे ने लोगों को कैसे चूतिया बनाया है। तो अब इस बंदे ने अपने चैनल पर एक और वीडियो अपलोड किया है जिसमें इस बंदे ने बताया इसने सिर्फ एक लाइव स्ट्रीम के सुपर चैट के पैसे खाए हैं और बाकी इसने कुछ भी नहीं किया। पर मैं तुम्हें बता दूं इस बंदे ने कतई झूठ बोला है। पहली बात, मेरे से पहले इसके ऊपर वीडियो fam clashers ने बनाई थी, जिसमें fam clashers ने सेम चीज बताई थी और बताया था कि ये बंदा कैसे स्कैम करता है। और उसकी वीडियो आई थी दो दिन पहले, और जो स्क्रीनशॉट मैंने तुम लोगों को दिखाया था वो था इसकी कल की लाइव का, और जो इस बंदे ने आईडी स्कैम किया था वो था सात महीने पहले का। तो फिर ये सवाल तो आता ही नहीं कि इस बंदे ने एक बार स्कैम किया या दो बार। इस बंदे ने चैनल ही स्कैम करके ग्रो किया है और अब जानबूझ के अपने चैनल पे वीडियो बना के रंडी रोना कर रहा है। वो कहते हैं ना जनता इमोशनल है लेकिन चूतिया नहीं, लेकिन फ्री फायर की जनता इमोशनल और चूतिया दोनों है। ये बात मैं सबके लिए नहीं कह रहा, ये बात सिर्फ मैं उस नौ साल की चूतिया ऑडियंस के लिए कह रहा हूँ। और इस बात को साबित करते हैं ये कमेंट्स। अगर तुम्हें ये comment पढ़ने हैं तो तुम वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हो। और इसकी नौ साल की ऑडियंस में से कुछ लोग मेरे पास आके कह रहे हैं वीडियो को डिलीट कर दे, उसने अपनी गलती मान ली है, अब तो वीडियो को डिलीट कर दे। तो मैं बता दूं आधी अधूरी गलती मानने से कुछ नहीं होता। अगर इस बंदे ने सही में ऐसा एक दिन किया होता तो इसका नाम बदनाम होता ही नहीं। और अगर ये सही में बेकसूर है तो ये बंदा अपनी पेमेंट हिस्ट्री दिखा दे, फिर मैं मान सकता हूँ कि ये बंदा सच्चा है और बाकी सब यूट्यूबर्स और लोग झूठ बोल रहे हैं। इस बंदे ने एक और चीज कही थी कि दूसरे छोटे यूट्यूबर्स की स्ट्रीम को डाउनलोड करके अपने चैनल पे अपलोड करते हैं, जिसकी वजह से उन यूट्यूबर्स की लाइव स्ट्रीम पर ऊपर की साइड इसका लोगो होने की वजह से ऑडियंस को डायमंड नहीं मिल पाते और लोग फिर इसको स्कैमर कहते हैं। मतलब भाई के कहने का मतलब है कि स्कैम इसने नहीं किए थे, स्कैम उन छोटे यूट्यूबर्स ने किए थे और नाम इसका लग गया। लेकिन अगर सोचा जाए तो फिर नाम उन यूट्यूबर्स का लगना चाहिए जिसने इसकी स्ट्रीम डाउनलोड करी और अपलोड करी, लेकिन स्कैम उन्होंने नहीं, इसने किया है, इसलिए नाम बाकी यूट्यूबर्स का नहीं आ रहा, इसका सामने आ रहा है। अब मैंने तुम्हें प्रूफ्स भी दे दिए और सारी बात भी समझा दी। अब मानना ना मानना तुम्हारे ऊपर है, फैसला तुम्हारा है कि तुम कौन सी ऑडियंस हो, मैच्योर ऑडियंस या डीजे लोक वाली ऑडियंस। गाइज mi gaming नाम का एक और चैनल है, कुछ बंदे उसको hate दे रहे थे, तो गाइज इस बंदे को hate नहीं देनी है। अगर तुम्हें hate देनी है तो इस बंदे को दो। और मेरे चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को लाइक कर दो। अगर तुम वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करोगे और अपने दोस्त से कभी मिलने जाओगे तो पता है तुम्हारा दोस्त तुम्हें क्या कहेगा।
माँ चुदा है बहन चोदी आदमी।